तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Chicken Sukha Recipe. बहुत ही कम में बहुत ही झटपट बन जाते हैं, खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। आप देख सकते हैं देखने में कितने मज़े के लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी होते हैं। आप इसे चपाती, रोटी, नान या कुलचे के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े के लगते हैं। चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। Chicken Sukha बनाने के लिए यहाँ पे हमने 500 ग्राम चिकन लिया है। चिकन को अच्छे से धो लीजिएगा। धोने के बाद इसके पानी को ड्राई कर लीजिएगा। सबसे पहले चिकन को जो है मैरिनेट कर लेंगे। यहाँ पे हाफ टी स्पून इसमें हम नमक डाल देंगे, 1 टीस्पून इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, क्वार्टर टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और 1 टीस्पून इसमें हम विनेगर डाल देंगे, या फिर आप इसकी यहाँ पे जो है नींबू भी डाल सकते हैं, जो आपके पास घर में अवेलेबल है आप उसको डाल दीजिए। सभी चीज़ों को हाथों की मदद से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके हम इसको साइड रख देंगे और चलिए हम इसकी आगे की तैयारी कर लेते हैं। इधर हमने एक बर्तन चढ़ा दिया है। यहाँ पे हमने 1 कप ऑयल डाल दिया है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे 1 टीस्पून अदरक डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ, और 1 टीस्पून इसमें हमें लहसुन डाल देना है। दोनों को ही बारीक बारीक आप चॉप कर लीजिएगा। डाल के इसको अच्छे से चलाते हुए हमें फ्राई कर लेना है। हल्का हल्का सा ये गोल्डन फ्राई होने लगेगा, इसका कलर जैसे ही बदलना शुरू हो जाएगा। तो इसी के साथ ही यहाँ पे हमने 3 मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, जिसको हमने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया था। हमें इसको भी डाल देना है। इसको भी हमें चलाते हुए अच्छे से इसको गोल्डन फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा आप इसको गोल्डन फ्राई नहीं करिएगा, बस हल्का सा कलर बदलने तक ही हम इसको फ्राई करेंगे। इधर हमें प्याज को फ्राई करते हुए 1.5 से 2 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसका हल्का हल्का सा कलर बदलना शुरू हो गया। अब इसी के साथ यहाँ पे 3 से 4 हमने हरी मिर्चें ली थी, हमारी बहुत ही ज़्यादा तीखी वाली नहीं थी। इस तरह से हमने इसको चॉप करके डाल दिया है। बारीक बारीक चॉप कर लीजिएगा। चॉप करके इसी के साथ हमें इसको डाल देना है। इधर हमने हमारे प्याज का कलर जो है बदलना शुरू हो गया। बस इससे ज़्यादा जो है हम प्याज इसी के साथ ही यहाँ पे हम कुछ ड्राई मसाले डाल देंगे, जिसमें हमने यहाँ पे 1 टीस्पून जो है गरम मसाला डाल देना है। 1 टीस्पून इसमें हमें लाल मिर्च पाउडर डाल देना है। 1 टीस्पून इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और 1 टीस्पून इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे। फ्लेम को इस टाइम पे एकदम लो कर लीजिएगा। लो फ्लेम पे ही हमें सभी मसालों को जो है अच्छे से भून लेना है। हमारे मसाले वगैरह जले ना, आप एकदम फ्लेम लो करके इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देख सकते हैं यहाँ पे हमने पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डाला। इसी तरह से हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसालों को भुनाई कर लेंगे। इसी के साथ ही यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज से टमाटर लिया था, जिसको हमने इस तरह से जो है ग्राइंडर में डाल के इसका पेस्ट तैयार कर लिया था। या आप चाहें तो इसको इस स्टेज पे बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। डाल के सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना, फ्लेम को लो कर लेना। लो फ्लेम पे ही हमें अच्छे से मसालों को भून लेना है। इधर हमने फ्लेम को मीडियम टू लो रखा था। लो फ्लेम पे हमने मसालों को चलाते हुए अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं हमारे मसाला वगैरह बहुत अच्छे से भून चुका है। अब इस स्टेज पे यहाँ पे हम 1 टीस्पून इसमें चाट मसाला डाल देंगे और 1 टीस्पून ही इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, क्योंकि हम चिकन में भी जो है पहले नमक डाल चुके हैं, इसलिए यहाँ पे नमक जो है आपको कम ही डालना है। डाल के सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अच्छे सभी चीज़ों को मिलाने के बाद यहाँ पे हमने 1 कप जो है दही ली थी। स्पून से आप टेबल स्पून लेंगे तो यहाँ पे हमने 5 से 6 टेबल स्पून दही लिया था, जिसको अच्छे से हमने फेंट लिया था ताकि इसमें जो है एकदम लम्स वगैरह बिल्कुल भी ना रहे। एकदम फ्लेम को लो ही रखिएगा। लो फ्लेम पे इसको अच्छे से मिक्स करिए। मिक्स करते हुए इसको अच्छे से हमें मसालों को भून लेना है। इधर हमें दही को भी चलाते हुए अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं सही मसाले वगैरह हमारे बहुत अच्छे से भून गए, बहुत ही अच्छे इसमें से खुशबू आ रही है और तेल वगैरह भी छूट गया। अब यहाँ पे जो हमने चिकन को अपने मैरिनेट करके रखा था, हमें इसको इस स्टेज पे डाल देना है। यहाँ पे हम कोई पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को यहाँ पे आप कुछ देर के लिए एकदम हाई कर लीजिएगा। हाई फ्लेम पे हमें इसको अच्छे से जो है वो मिक्स कर लेना है। इधर हमने चिकन को 1 मिनट तक के हाई फ्लेम पे अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं मसाला वगैरह हमारा अच्छे से चिकन में जो है कोट हो गया। अब इस टाइम पे हमें फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू लो कर देना है। लो फ्लेम पे इसको कवर कर देंगे और कवर करके 5 से 8 मिनट तक इसी तरह से इसको पकने देंगे। इधर हमारे चिकन को पकते हुए 5 से 8 मिनट हो चुके हैं। देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा चिकन पक चुका है। इसमें से तेल वगैरह एकदम छूट गया, मसाला वगैरह एकदम भुन गया। फ्लेम को यहाँ पे हमने मीडियम टू लो ही रखा था और चिकन भी हमारा बहुत अच्छे से टेंडर हो चुका है। अब यहाँ पे इस स्टेज पे यहाँ पे हमने 1 टीस्पून हमें कसूरी मेथी लेना है, जिसको हल्का सा आप ड्राई रोस्ट करके इसको हाथों से इस तरह से क्रश करते हुए हमें इसको इस पर डाल देना है। इसी के साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया हम डाल देंगे। हरा धनिया ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं आप इसको स्किप भी कर दीजिएगा। इधर हरा धनिया डाल के भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब इसको हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसी तरह से हम इसको 3 से 4 मिनट के लिए छोड़ देंगे कवर करके। और फिर इसके बाद इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। इधर हमारा चिकन सूखा एकदम सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसको चपाती रोटी के साथ, नान के साथ, कुलचे के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े के लगते हैं खाने में, बहुत ही टेस्टी होते हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी।